नमस्कार दोस्तों, welcome to Oshi Astrology. मैं नीतू सिंह। दोस्तों, मुझसे जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे कि वीडियो के अपडेट आप सभी लोगों तक पहुंचती रहे। आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसा उपाय बताने जा रही हूँ, अगर आप पति पत्नी हैं, आप शादीशुदा हैं, चाहे आपने लव मैरिज करी हो, चाहे आपने अरेंज मैरिज करी हो, और आपके जो आपसी संबंध हैं वो बेकार होते चले जा रहे हैं, आपके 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 जो आपसी संबंध है उसमें दरारें आ रही हैं, आपके आपसी संबंध यानी दाम्पत्य जीवन में आए दिन झगड़े होते हैं, मनमुटाव होता है, तो घर का माहौल भी ख़राब होता है, क्योंकि पति पत्नी का रिश्ता सबसे मधुर रिश्ता माना जाता है, सबसे कहते हैं सबसे अच्छा रिश्ता माना जाता है। एक ही परिवार के दो पहिए दो पहिए जो एक के बिना एक दूसरा चल नहीं सकता, इसलिए ये दोनों एक होने चाहिए, इन दोनों के बीच में एक मधुर रिश्ता होना चाहिए। अगर आपके बीच में दरार आ गई या फिर कोई आपके बीच में दरार उत्पन्न करने की कोशिश करे, क्योंकि ऐसा भी आजकल बहुत ज़्यादा हो रहा है कि आदमी खुद खुद तो खुश रहना चाहता है, लेकिन दूसरे को खुश देख के आ, कहते हैं ना कि लोगों को अच्छा नहीं लगता। लेकिन मैं एक बात ऐसे लोगों से ज़रूर कहूँगी, आप जैसा दोगे वैसा ही आपके पास वापस आएगा। अगर आप प्रेम दोगे तो प्रेम मिलेगा, नफ़रत दोगे तो नफ़रत मिलेगी, इज़्ज़त दोगे तो इज़्ज़त मिलेगी। तो चलिए मैं टॉपिक पे आते हैं। अगर आप विवाहिता हैं या प्रेम संबंधी कोई परेशानी आ रही है तो एक ऐसा उपाय बताने जा रही हूँ मैं आज, जिसको करके आप अपने अपने आपसी संबंध की परेशानी को दूर कर सकते हैं। आपको क्या करना है, एक नींबू लेना है, उस नींबू नींबू के ऊपर आपको पति पत्नी, अगर पति पत्नी को अपनी तरफ खींचना चाहता है तो पत्नी का नाम लिखेगा, अगर पत्नी पति को अपनी तरफ खींचना चाहती है तो पति का नाम उस नींबू पे रख लिख देना है। उसके बाद नाम लिखकर एक कपड़े में उस नींबू को बांधकर सात दिनों तक अपने पास उस नींबू को रख ले। इन सात दिनों में आप रोज़ सुबह जो मैं मंत्र बताने जा रही हूँ, इस मंत्र का आपको कम से कम 108 बार जप करना है। कैसे करना है सुन लीजिए। ओम नमो कामाख्याय देव्याय। इसके बाद आपको पति का नाम लेना है, अगर पत्नी कर रही है, अगर पति कर रहा है तो पत्नी का नाम लेना है। तो आपको क्या करना है, ओम नमो कामाख्या देवा, आपने नाम लिया पति या पत्नी का, उसके बाद आपको बोलना है मम वश्यम कुरु कुरु स्वाहा। ठीक है, सात दिनों के बाद इस नींबू को आप किसी चौराहे पर फेंक आए। ऐसा करने के बाद आपका, या फिर चलिए चौराहे पर नहीं फेंकना चाहते तो कहीं पर जाके आप गाड़ दीजिए। ऐसा करने के बाद आपका पति या फिर आपकी पत्नी आपकी इज्जत करने लेंगे, उसके दिल में आपके लिए प्रेम बढ़ जाएगा। बहुत ही अच्छा उपाय है और ये उपाय किसी का बुरा करने के लिए नहीं है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो मेरी पसंद आए, वीडियो लाइक करें, शेयर करें, मुझसे जुड़ने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे, जय माता दी।